रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद इदाई है कितना मनोहर कितना सुहावना प्रभाव है बृच्छों पर अजीब हरियाली है खेतों में कुछ अजीब रोनक है आसमान पर कुछ अजीब लालिमा है आज का सूरे देखो कितना प्यारा कितना शीतल है यानि पूरे संसार को ईद की बधाईयां दे रहा है गाउ में कितनी हलचल है ईदगाह जाने की तैयारियां हो रही है किसी के कुर्ते में बटन नहीं है पडोस के घर में सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए है उनमें तेल डालने के लिए तेली के घर पर भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलो को सानी पानी दे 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 इदगाह से लोटते लोटते दोपहर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता फिर सैकड़ो आदमियों से मिलना भेटना दोपहर के पहले लोटना असंभव है लड़के सबसे जादा प्रशन है किसी ने एक रोज का रोजा रखा है वह भी दोपहर तक किसी ने वह भी नहीं लेकिन इदगाह जाने की खुसी उनके हिस्से की चीज है रोजे बड़े बुड़ों के लिए होंगे इनके लिए तो इद है रोज इद का नाम रट्टे थे लोग आज वह भी आ गई अब जल्दी पड़ी है कि लोग इदगाह क्यों नहीं चलते इन्हें ग्रियस्ति की इतनी चिंता क्यूं है सेवईयों के लिए दूद औ आखे बदल ले तो सारी इद मुहर्रम हो जाए उनकी अपनी जेबों में तो कुबेर का धन भरा हुआ है बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुस होकर फिर रख लेते हैं महमुद गिनता है एक दो दस बार उसके पास बार पैसे हैं मोसिन के पास ए इनी अंगीनत पैसों में अंगीनत चीजे लाएंगे खिलोने मिठाईयां बिगूल गेंद और जाने क्या क्या और सबसे जादा प्रशन है हामिद वह चार-पांच साल का गरीब सूरत दुबला पत्ता लड़का जिसका बाप गत वर्स हैजे की भेट हो गया और मा नजाने क्यों पिली होती होती एक दिन मर गई किसी को पता नहीं चला की क्या बिमारी है कहती तो कौन सुनने वाला था दिल पर जो कुछ भित्ती थी वह दिल में ही सहती थी और न सहा गया तो संसार से विदा हो गई अब हामिद अपनी बुढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और उतना ही प्रशन है उसके अबबाजान रुपे कमाने गए हैं बहुत सी थैलियां लेकर आएंगे अमी जान अलामिया के घर उसके लिए बड़ी अच्छी चीजे लाने गई है इसलिए हामिद प्रशन है आसा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आसा उनकी कलपन तो राई का परवत बना लेती है आमिद के पाउं में जूते नहीं हैं सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया है फिर भी वह प्रशन है जब उसके अबबाजान थैलियां और अमी जान नियामते लेकर आएंगी तो वह दिल से अर्मान निक आज आबिध होता तो क्या इसी तरह इद आती और चली जाती इस अंधकार और निरासा में वह दूबी जा रही है हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आऊंगा बिल्कुल ना डरना अमीना का दिल कचोट रहा है गाउं के बच्च कहीं खो जाए तो क्या हो नहीं अमीना उसे यो न जाने देगी नन्ही सी जान तीन कोस कैसे चलेगा पैदल पैर में छाले पढ़ जाएंगे जूते भी तो नहीं है वह थोड़ी थोड़ी दूर उसे गोद में लेकर जाती लेकिन यहां सेवईया कौन पकाएगा पैसे होते तो लोटते लोटते सब सामगरी जमा करके चटपड बना लेती, यहां तो घंटों चीजे जमा करते लगेंगे, मांगे काहीं तो भरोसा ठहरा, उस दिन फहिमान के कपड़े सिले थे, आठ आने पैसे मिले थे, उस अठनी को इमान की तरफ बजाती चली आती थी इसी इद के लेकिन कल ग्वालन सिर पर सवार हो गई, तो क्या करती, हामित के लिए कुछ नहीं है, तो दो पैसे का दूद तो चाहिए ही, अब तो कुल दो आने पैसे बच रहे हैं, तीन पैसे हामित के जेब में, पांच अमीना के बटवे में, यहीं तो बिसात है, इद का तेवहार, अल्ला ही बेडा पार लगावे, धोबन और नाइन, महतरानी और चुड़ेहारिन, सभी तो आएंगी, सभी को समया चाहिए, और थोड़ा किसी को आखों में नहीं लगता, किस-किस से मुह चुराएगी, और मुह क्यों चुराए, साल भर का तेवहार है, जिन्दिकी खैरिय से रहे, उनकी तकदीर भी तो उसी के साथ है, बच्चे को खुदा सलामत रखें, ये दिन भी कड़ जाएंगे, गाव से मेला चला, और बच्चों के साथ हामित भी जा रहा था, कभी सब के सब दोड़कर आगे निकल जाते, फिर किसी पेंड के नीचे खड़े होकर साथ व सड़क के दोनों और अमीरों के बगीचे हैं, पक्की चार दिवारी बनी हुई है, पेणों में आम और लीचियां लगी हुई है, कभी कभी कोई लड़का कंकडी उठा कर आम पर निशाना लगाता, माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है, लड़के वहाँ एक फरलां पर हैं और खुब हस रहे हैं, माली को कैसा उल्लू बनाया है, बड़ी बड़ी मारते आने लगी, यह अदालत है, यह कालेज है, यह कलब घर है, इतने बड़े बड़े कालेज में कितने लड़के पढ़ते होंगे, सब लड़के नहीं है जीब, बड़े बड़े आदमी हैं सच में उनकी बड़ी-बड़ी मूचे हैं इतने बड़े हो गए हैं अभी तक पढ़ने जाते हैं न जाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर हामित के मदरसे में दो-तीन बड़े-बड़े लड़के हैं बिलकुल तीन कवडी के रोज मार खाते हैं काम से जी चुराने वाले इस जगह भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या कलब घर में जादू होता है सुना है यहां मुर्दों की खोपड़ियां दोड़ती हैं और बड़े-बड़े तमाशे होते हैं पर किसी को अंदर नहीं जाने देते और वहां साम को साहब लोग खेलते हैं बड़े-बड़े आदमी खेलते हैं मूछो डाड़ी वाले और मेमे भी खेलती हैं सच हमारी अम्मा को यह दो क्या नाम है बैट उसे तो पकड़ ही न सके घुमाते ही लुड़क जाए महमूद ने कहा हमारी अम्मी जानका तो हाग कापने लगे अल्ला कसम मूसिन बोला चलो मनों आटा पीज डालती हैं जरासा बैट पकड़ लेंगी तो क्या हाग कापने लगेंगे सैकडों घड़े पानी रोज निकालती हैं पांच घड़े तो तेरी भैंस पी जाती है किसी मेम को एक घड़ा पानी भरना पड़े तो आखे तले अंधेरा आ जाए महमूद लेकिन दवडती तो नहीं उचल कुद तो नहीं सकती मोसिन हाँ उचल कुद तो नहीं सकती लेकिन उस दिन मेरी गाय खुल गई थी और जोधरी के खेत में जा पड़ी थी अम्मा इतनी तेज दवड़ी कि मैं उन्हें ना पा सका सच में आगे चले हलवाईयों की दुकाने शुरू हुई आज खुब सजी हुई थी इतनी मिठाईया कौन खाता है देखो न एक एक दु दुकान पर मनों होंगी सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं अबबा कहते थे कि आधी रात को हर आदमी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बचा होता है वह तुलवा लेता है और सचमुच के रुपे देता है बिलकुल ऐसे ही रुपे हामित को यकीन ना ऐसे रुपे जिन्नात को कहा से मिल जाएंगे मोसिन ने कहा जिन्नात को रुपे की क्या कमी जिस खजाने में चाहे चले जाएं लोहे के दरवाजे तक उन्हें नहीं रोक सकती हैं आप हैं किस फेर में हीरे जवाहरात तक उनके पास रहते हैं जिससे खुस होगे उसे टोकरो जवाराद दे दिये अभी यहीं बैटे हैं पांच मिनट में कलकत्ता पहुँच जाएं हामिद ने कहा जिन्नात बहुत बड़े बड़े होते हैं क्या मोसिन कहा एक-एक सीर आसमान के बराबर होता है जी जमीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सीर आसमान से जा लगे मगर चाहे तो एक लोटे में घुस जाए हामिद लोग उसे खुस कैसे करते होंगे मुझे कोई ऐसा मंतर बता दे जो एक जिन्न को मैं खुस कर लूँ मोसिन अब ये तो मैं नहीं जानता लेकिन चौदरी साहब के काबू में बहुत से जिन्नात हैं कोई चीज चोरी जाए चौदरी साहब उसका पता लगा देंगे और चोर का नाम भी बता देंगे जुमराती का बच्वा उस दिन खो गया था तीन दिन हैरान हुए कहीं न मिला तब जख मार कर चौदरी के पास गए चौदरी ने तुरन बता दिया मवेशी खाने में है और वहीं मिला जिन्नात आकर उन्हें सारे जहान की खबर दे जाते हैं अब उनकी समझ में आ गया कि चौदरी के पास क्यों इतना धन है और क्यों उनका इतना सम्मान है आगे चले यह पुलिस लाइन है यहीं सब कांस्टीबल कयावत करते हैं रेटन, फाइ, फो, रात को बेचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं नहीं तो चोरियां हो जाएं मोसी ने प्रतिवात किया यह कांस्टीबल पहरा देते हैं तुम यह जानते हो अजी हजरत यह चोरी करते हैं सहर के जितने चोर डाकूं है सब इन से मिले रहते हैं रात को यह लोग चोरों से तो कहते हैं चोरी करो और आप दूसरे मोहले में जाकर जाकते रहो जाकते रहो पुकारते हैं तभी इन लोगों के पास इतने रुपे आते हैं मेरे मामू एक थाने में कांस्टिबल हैं 20 रुपया महीना पाते हैं लेकिन 50 रुपे महीने घर भेजते हैं अल्ला कसम मैंने एक बार पूछा था मामू आप इतने रुपे कहां से पाते हैं हसकर कहने लगे लोग चोरी करवाते हैं तो इन्हें कोई पकड़ता क्यों नहीं मोसिन उसकी नादानी पर दया दिखा कर बोला रे पागल इन्हें कौन पकड़ेगा पकड़ने वाले तो ये लोग खुद हैं लेकिन अल्ला इन्हें सजा भी खूब देता है हराम का माल हराम में जाता है थो हमें 150 से ज़्यादा होते हैं कहां 50 कहां 150 एक थैली भर होता है 100 तो दो थैलियों में ना आये अब यह बस्ती घनी होने लगी इद गाह जाने वालों की टोलिया नजर आने लगी एक से एक भड़किले वस्त्र पहने हुए हैं कोई इक के तांगे पर सवार कोई मोटर पर सभ अभी इत्र में बसे, सभी के दिलों में उमंग, ग्रामेडों का या छोटा सा दल अपनी बिपन्नता से वेखबर, संतोस और धैर में मगन चला जा रहा था। बच्चों के लिए नगर की सभी चीजें अनुखी थी, जिस चीज की ओर ताक्ते, ताक्ते ही रह जाते, और पीछे से बार बार हार्न की आवाज होने पर भी न चीतते, हामित तो मोटर के नीचे जाते जाते बचा। सहसा इदगाह नजर आई, ऊपर इमली के घने वरिख्चों की चाया है, नीचे पक्का फर्स, जिस पर जाजम बिच्चा हुआ है, और रोजेदारों की पंग्तियां एक के पीछे एक न जाने कहा तक चली गई हैं। नमाज खत्म हो गई है, लोग आपस में गले मिल रहे हैं, तब मिठाई और खिलवनों की दुकान पर धावा होता है, ग्रामेडों का यह दल इस विशे में बालकों से कम उस्सा ही नहीं है, यह देखो हिंडोला है, एक पैसा देकर चड़ जाओ, कभी आसमान पर जाते कभी जमीन पर, यह चर्खी है, लकड़ी के हाथी, घोड़े, उट, छड़ों में लटके हुए हैं, एक पैसा देकर बैठ जाओ, और पचीस चक्रों का मजा ले लो, महमूद और महसीन, और नूरे और सम्मी, इन घोड़ों और उटों पर बैठते हैं, हामें दूर से देखता है, तीन ही पैसे तो हैं उसके पास, अपने कोस का एक तिहाई, जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता, सब चर्खियों से उतरते हैं, अब खिलोंने लेंगे, इधर दुकानों की कतार लगी हुई है, तर तर के खिलोंने, सिपाही और बुजरिया, राजा और वकील, भिस्ती और धोबिन, साधू, वा, कितने सुंदर खिलोंने हैं, महमूत सिपाही लेता है, खाकी वर्दी, और लाल पगडी वाला, कंधे पर बंदूग रखे हुए, मालुम होता है, अभी कयावत की ये चले आ रहा है, मोसीन को भिस्ती पसंद आई, कमर जुकी है, से पकड़े हुए है, कितना प्रशन है, साध कोई गीत गा रहा है, बस मसक से पानी उडेलना ही चाहता है, नूरे को वकील से प्रेम है, कैसी बिद्धमता है उसके मुक पर, काला चोंगा, नीचे सफेद अचकन, अचकन के सामने की जेब में घडी, सुनहरी जंजीर, एक हा सकुल तीन पैसे है, इतने महंगे खिलोने वक कैसे ले ले, खिलोना कहीं हाँ से छूट पड़े, तो चूर चूर हो जाए, जरा पानी पड़े, तो सारा रंग धुल जाए, ऐसा खिलोना लेकर वक क्या करेगा, किस काम के, मोसिन कहता है, मेरा भिस्ती रोज पानी दे जाए सांस सवेरे, महमूत कहता है, और मेरा सिपाही घर का पहरा देगा, कोई चोर आएगा, तो फोरण बंदूग से फायर कर देगा, नूरे कहता है, मेरा वकिल खोब मुकदमा लड़ेगा, सम्मी और मेरी धोबिन रोज कपड़े धोएगी, हामित खिलोनों की निंदा करता है, मिटी ही के तो है, गीरे तो चकना चूर हो जाएं, लेकिन ललचाई हुई आँखों से खिलोनों को देख रहा है, और चाता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में ले सकता है, उसके हाथ अनयास ही लपकते हैं, लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते हैं, विसेस कर जब वो अभी नया सोख है, हामित ललचाता रह जाता है, खिलोनों के बाद मिठाईयां आती हैं, किसी ने रेवणिया ली, किसी ने गुलाब चामून, किसी ने सोहन हलवा मजे से खा रहे हैं, हामित बिरादरी से प्रितक है, अभागे के पास तीन पैसे हैं, क्यों नहीं क पुछ लेकर खाता, ललचाई आँखों से सबकी ओर देखता है, मोसिन कहता है, हामित रेवडी लेजा, कितनी खुस्पूदार है, हामित को संदेव हुआ, यह केवल कुरूर विनोध है, मोसिन इतना उदार नहीं है, लेकिन यह जानकर भी वह उसके पास जाता है, मोसिन द हामित खिसी आजाता है, हामित, मिठाई कौन सी बड़ी नेमत है, किताब में इसकी कितनी बुराईया लिखी है, मोसिन, लेकिन दिल में कह रहे होगे कि मिले तो खाले, अपने पैसे क्यों नहीं निकालते, महमूद, हम समझते हैं इसकी चला की, जब हमारे सारे पैसे मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने, लोहे की, चीजों की, कुछ गिलट और कुछ नकली कहनों की, लड़कों के लिए यहां कोई आकर्षन न था, वे सब आगे बढ़ जाते हैं, हामित लोहे की दुकान पर रुख जाता है, कई चिम्टे रखे हुए थे, उसे ख्याल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है, तवे से रोटियां उतारती हैं, तो उसका हाथ जल जाता है, अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे, तो वह कितना प्रसन होंगी, फिर उनकी उंगलिया कभी नजलेंगी, घर में एक काम की चीज हो जाएगी, खिलवनों से क्या फ यह चोटे बच्चे जो मेले में नहीं आये हैं, जित करके ले लेंगे और तोड़ डालेंगे, चिम्टा कितने काम की चीज है, रोटियां तवे से उतार लो, चूले में सेंक लो, कोई आग मांगने आया है, तो जटपट चूले से आग निकाल कर उसे दे दो, अम्मा बेच देखो सब कितने लालची हैं, इतनी मिठाईयां ली, मुझे किसी ने एक भी ना दी, उस पर कहते हैं कि मेरे साथ खेलो, मेरा यह काम करो, अगर किसी ने कोई काम करने को कहा, तो पूछूंगा कि खाए मिठाईयां आप, मुझ रड़ेगा, फोड़े फुंसिया निकलेंग तब घर से पैसे चुराएंगे और मार खाएंगे, किताब में जूटी बाते थोड़ी ही लिखी हैं, मेरी जबान क्यों खराब होगी, अम्मा चिम्टा देखते हीं दोड़कर मेरे हाँ से ले लेगी, और कहेगी मेरा बच्चा, अम्मा के लिए चिम्टा लाया है, कितना अ मिजाज दिखाते हैं, मैं भी इन से मिजाज दिखाऊंगा, खेलें खिलवने और खाएं मिठाईयां, मैं नहीं खेलता खिलवने, किसी का मिजाज क्यों स हूँ, मैं गरीब सही, किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता, आखिर अबबा जान कभी न कभी तो आएंगे, अम्म कि एक पैसे की रेवणिया ली तो चिडा-चिडा कर खाने लगे सब के सब हसेंगे कि हमित ने चिम्टा लिया है हसें मेरी बला से उसने दुकानदार से पूछा यह चिम्टा कितने का है दुकानदार ने उसकी और देखा और कोई आदमी साथ न देखकर कहा तुम्हारे काम का नहीं है जी विकाव है की नहीं विकाव क्यों नहीं है यहाँ पर हर सामान विकाव है तो यह क्यों नहीं बताते कि कितने का है छे पैसे लगेंगे हामित का दिल बैठ गया ठीक ठाक पांच पैसे लगेंगे लेना हो तो लेरू नहीं चलते बनो हामित ने का लेजा मजबू क्या नहीं दी बुला कर चिम्टा दे दिया। हामिद ने उसे इस तरह कंदे पर रखा मानों बंदूख है और सांज से अकड़ता हुआ संगीयों के पास आया जरा सुनें सब के सब क्या आलोचनाई करते हैं। मौसिन ने हसकर कहा यह चिम्टा क्यों लाया पगले इससे क्या क करेगा। हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पटक कर कहा जरा अपना भीस्ती जमीन पर गिरा दो सारी पसलियां तूट कर चूर-चूर हो जाएंगी बच्चु की। महमुद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है। हामिद बोला खिलोना क्यों नहीं अभी कंदे पर रखा तो बंदूख हो गई। हाथ में ले लिया तो फकीरों का चिम्टा हो गया। चाहूं तो इससे मजीरे का काम ले सकता हूँ। एक चिम्टा जमा दूँ तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए। तुम्हारे खिलोने कितने ही जोर लगाएं मेरे चिम्टे का बाल भी बाका नहीं कर सकते मेरा बहादूर शेर है मेरा चिम्टा सम्मी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे दोवाने की है हामिद ने खंजरी की ओर उपेच्छा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फार डाले बस एक चिम्टे की जिल्ली लगा दी धब धब बोलने लगी जरासा पानी लग जाए तो खत्म हो जाए मेरा बहादुर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तूफान में बराबर खड़ा डटा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया अब पैसे किसके पास धरे हैं? फिर मेले से दूर निकल आये हैं नव कपके बजगे, धूब तेज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही है बाप से जिद भी करें, तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चला इसलिए बदमास ने अपने पैसे बचा कर रखे थे अब बालकों के दो दल हो गए हैं मुहसीन, महमूद, सम्मी और नूरे एक तरफ हैं हामिद अकेला दूसरी तरफ एक और मिट्टी है, दूसरी और लोहा जो इस वक्त अपने को फावलात कह रहा है वह अजिय है, घातक है अगर कोई सेर आ जाए, तो मिया भिस्ती के छक्के छूड़ जाएं मिया सिपाही मिट्टी की बंदूग छोड़ कर भाग जाएं वकिल साहब की नानी मर जाए चोंगे में मूँ छिपा कर जमीन पर लेट जाएं मगर यह चिम्टा, यह बहादूर, यह रुस्त में हिंद लपक कर सेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा और उसकी आँखे निकाल लेगा मोसिन ने एड़ी चोटी जोर लगा कर कहा अच्छा पानी तो नहीं भर सकता हामिद ने चिम्टे को सीधा खड़ा करके कहा भिश्ती को एक डाट बताएगा तो दोड़ा हुआ पानी लाकर उसके द्वार पर छिड़कने लगेगा मोसिन परास्त हो गया पर महमूद ने कुमुक पहुचाई अगर बच्चा पकड़ जाये तो अदालत में बंदे बंदे फिरेंगे अब तो वकिल सहब के पैरों पढ़ेंगे हामिद इस प्रबल तरका जबाब न दे सका उसने पूछा हमें पकड़ने कौन आएगा नूरे ने कड़कर कहा यह सिपाई बंदूक वाला हामिद ने मूचला कर कहा यह बेचारा हम बहादूर उस्त में हिंद को पकड़ेगा अच्छा लाओ अभी जरा कुस्ती हो जाए इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे पकड़ेंगे क्या बेचारे मौसिन को एक नई चोड सूज गई तुमारे चिम्टे का मौ रोज आग में जलेगा उसने समझा था कि हामिद ला जवाब हो जाएगा लेकिन यह बात नहीं हुई हामिद ने तुरन जवाब दिया आग में बहादूर ही कुदते हैं जनाब आग में कुदना वह काम है जो यह रुस्त में हिंदी कर सकता है मामूद ने एक जोर लगाया वकिल साहब कुरसी मेज पर बैठेंगे तुमारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहेगा इस तर्क ने सम्मी और नूरे को भी सजीव कर दिया कितने ठिकाने की बात कही अप पठेंगे चिम्टा बावर्ची खाने में पड़ा रहने के सिवा और क्या कर सकता है हामित को कोई फड़कता हुआ जबाब न सुझा तो उसने धांदली शुरू की मेरा चिम्टा बवर्ची खाने में नहीं रहेगा वकिल साहब कुर्सी पर बैठेंगे तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा और उनका कानून की पेट में डाल देगा बात कुछ बनी नहीं खासी गाली गलोज थी लेकिन कानून को पेट में डालने वाली बात चागई कानून मुख से बाहर निकलने वाली चीज है उसको पेट के अंदर डाल दिया जाना बेतुकी सी बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है हामित ने मैदान मार लिया उसका चिम्टा रुस्त में हिंद है अब इसमें मोहसीन, महमूद, नूरे, सम्मी किसी को कोई आपत्ती नहीं हो सकती बिजेता को हारने वाले से जो सत्कार मिलना स्वाभाविक है वो हामित को भी मिला औरों ने तीन, तीन, चार, चाराने पैसे खर्च किये पर कोई काम की चीज न ले सके हामित ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सच ही तो है खिलवनों का क्या भरोसा कब तूट फूट जाएं हामित का चिम्टा तो बना रहेगा बरसों हामित ने हारने वालों के आसू पोचे मैं तुम्हें चिड़ा रहा था सच यह चिम्टा भला इन खिलवनों की क्या बराबरी करेगा मालूम होता है अब बोले अब बोले लेकिन मोसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोस नहीं होता चिम्टे का सिक्का खोब बैट गया है चिपका हुआ टिकट अब पानी से नहीं छूट रहा है मोसिन इन खिलवनों के लिए कोई हमें दुआ तो न देगा महमूद दुआ को लिए फिरते हो उल्टे मार न पड़े अमा जरूर कहेंगे कि मेले में अं मिट्टी के खिलवने मिले हामित को स्विकार करना पड़ा कि खिलवनों को देख कर किसी की मा इतनी खुश्ण होंगी जितनी दादी चिम्टे को देख कर होंगी तीन पैसी ही तो थेवस के जेब में उन पैसों के इस उपयोग पर पस्तावे की बिल्कुल जरूरत न थी फिर अब तो चिम्टा रुस्त में हिंद है और सभी खिलोनों का बादसा ग्यारव बच गए गाउं में हलचल मच गई मेले वाले आ गए मोसीन की छोटी बहन ने दवड कर भिस्ती उसके हांस से छीन लिया और मारे खुसी के जाउ छिली तो मिया भिस्ती नीचे आगिरे और सुरलोक सिधारे इस पर भाई बहन में मार पीठ हुई दोनों खूब रोए उनकी अम्माय शोर सुनकर बिगड़ी और दोनों को उपर से दो दो चाटे और लगाए मिया नूरे के वकिल का अंत उनके प्रतिष्ठा नुकूल इस से जादा गौरों में हुआ दिवार की खूटियां गाड़ी गई उन पर लकड़ी का एक पट्रा रखा गया पट्रे पर कागच का कालीन बिचाया गया वकिल साहब राजा भोच की भाती सिंघासन पर विराजे नूरे ने उन्हें पंखा जलना सुरू किया अदालतों में खस की टट्टियां और बिजली के पंखे रहते हैं क्या यहां मामली पंखा भी न हो कानून की गर्मी दिमाग पर चड़ जाएगी की नहीं बास का पंखा आया और नूरे हवा करने लगा मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखे की चोड से वकिल साहब स्वर्ग लोक से मृत्य लोक में आ रहे और उनका माटी का चोला माटी में मिल गया फिर बड़े जोर सोर से मातम हुआ और वकिल साहब की अस्थी घूरे पर डाल दी गई अब रहा महमूत का सिपाही उसे चटपट गाउं का पहरा देने का चार्ज मिल गया लेकिन पुलिस का सिपाही कोई साधारन व्यक्ति तो नहीं जो अपने पैरों पर चले वह पालकी पर चलेगा एक टोकरी आई उसमें कुछ लाल रंग के फटे पुराने चीथड़े बिछाएगे जिसमें सिपाही साहब आराम से लेटे नूरे ने यह टोकरी उठाई और अपने द्वार का चक्कर लगाने लगा उनके दोनों छोटे भाई सिपाही की तरह छोने वाले जाकते रहो जाकते रहो पुकारते चलते हैं मगर रात तो अंधेरी ही होनी चाहिए महमूत को ठोकर लग गई तोकरी उसके हाँ से छूट कर गिर पड़ती है और मिया सिपाही अपनी बंदूख लिए जमीन पर आ जाते हैं और उनकी एक टांग में विकार आ जाता है महमूत को आज ग्यात हुआ कि वह अच्छा डाक्टर है उसको ऐसा मरहम मिल गया जिससे वह तूटी टांग को आनन फानन में जोड सकता है केवल गूलर का दूद चाहिए गूलर का दूद आता है टांग जबाब दे जाती है सल एक्रिया अस्फल होई तब उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है अब कम से कम एक जगह आराम से बैट तो सकता है एक टांग से तो न चल सकता था न बैट सकता था अब वो सिपाही सन्यासी हो गया है अपनी जगह पर बैठा बैठा पहरा देता है कभी-कभी देवता भी बन जाता है उसके सिरका जालरदार साफा खुरच दिया गया है अब उसका जितना रुपांतर चाहो कर सकते हो कभी कभी तो उससे बाटका काम भी लिया जाता है अब मिया हामित का हल सुने अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठा कर प्यार करने लगी सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वचोंकी यह चिम्टा कहां से आया मैंने मोल लिया है कितने पैसे में? तीन पैसे में अमीना ने चाती पिट ली यह कैसा बेसमझ लड़का है कि दोपहर हुगा कुछ खाया न पिया लाया क्या? चिम्टा सारे मिले में तुझे और कोई चीज न मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया हामिद ने अपराधी भाव से कहा तुम्हारी मुलिया तवे से जल जाती थी इसलिए मैंने इसे ले लिया बुढिया का क्रोध तुरंत इस नेह में बदल गया बच्चे में कितना त्याग, कितना सभाव और कितना विबेख है दूसरों को खिलवने लेते और मिठाई खाते देख कर इसका मन कितना लल जाया होगा इतना जब्द इससे कैसे हुआ यहां भी उसे अपनी बुढिया दादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया और अब बड़ी विचित्र बात हुई हामिद की इस चिम्ते से भी विचित्र बच्चे हामिद ने बुढ़े हामिद का पाड़ खेला था बुढ़िया अमीना बाली का अमीना बन गई वह रोने लगी दामन फैला कर हामिद को दुआय देती जाती थी और आशू की बड़ी बड़ी बूदे गिराती जाती थी हामित इसका रहस्य क्या समस्ता